नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे आलू palak kofta curry, वो भी बहुत ही आसान विधि के साथ। दोस्तों, हमने आधी किलो पालक लिया है और उसे अच्छी तरीके से धो लिया है और गैस पर अपना कुकर चढ़ा दिया है। अब इसमें अपना सभी पालक डालेंगे। और इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। और एक छोटी गिलासी पानी डालेंगे। और कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। चार से पाँच सीटी आने देंगे। और दोस्तों, हमने एक लहसुन की गांठ, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और हमने करीबन आधी किलो आलू लिए हैं, उन्हें उबाल लिया है। और दोस्तों, हमने एक प्याज और दो टमाटर लिए हैं, इनका छोंक में प्रयोग करेंगे। और अब हमारा पालक उबल चुका है। और दोस्तों, हमने लहसुन, प्याज और टमाटर और पालक का पेस्ट बना लिया है और गैस पर अपनी कढ़ाई चढ़ा ली है। अब हमने एक कटोरा लिया है, उसमें हम अपना बेसन डालेंगे। इसमें एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे और एक छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च डालेंगे और इसी में ही हम एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और इन्हें बेसन के साथ हाथों से अच्छी तरीके से मिलाएंगे। अब हम अपने सभी उबले हुए आलू भी बेसन में डाल लेंगे और हाथों की सहायता से इन्हें फोड़ते हुए अच्छी तरीके से बेसन के साथ मिलाएंगे। और अब हम इसमें अपना पिसा हुआ पालक भी डाल लेंगे और बेसन और आलू के साथ अपने पालक को अच्छी तरीके से मिलाएंगे और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है दोस्तों। हमारे आलू उबले हुए हैं और उबला हुआ पालक है, उसमें ही पानी है, इसलिए बेसन में बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है और अच्छी तरीके से हाथों से मिलाना है। अब आप देख सकते हैं हमारा पेस्ट बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब गैस पर हमने जो तेल चढ़ाया था, हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम उसमें अपने कोफ्ते उतारेंगे। और आलू पालक की kofta curry बनाने के लिए अपने पकोड़े तलेंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे।
और करछी की सहायता से सभी पकौड़ों को अच्छी तरीके से पलटते हुए तलना है और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और बिल्कुल ब्राउन होने तक अपने पकौड़ों को अच्छी तरीके से तलना है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे आलू पालक के पकोड़े बिल्कुल अच्छी तरीके से भुन चुके हैं, एकदम ब्राउन हो चुके हैं और अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से दोस्तों सारे ही पकौड़ों को तलना है और हमने अपने लगभग सभी पकोड़े अच्छी तरीके से तल लिए हैं और प्लेट में निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। और हमने हल्दी, नमक, तीखी लाल मिर्च, गरम मसाला, पिसा हुआ धनिया और रंग वाली मिर्च का प्रयोग किया है। और अब हमारा तेल गरम हो चुका है कढ़ाई में। अब हम इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे और इसमें अपने कटे हुए प्याज डालेंगे। और चमचे की सहायता से चलाते हुए अपने प्याज को ब्राउन होने तक भूनना है। अब हमारे प्याज ब्राउन हो चुके हैं, भुन चुके हैं। अब हम इसमें अपना लहसुन और प्याज का पेस्ट डाल देंगे और उसे भी मीडियम लो पर दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से चमचे से चलाते हुए भूनेंगे ताकि हमारे लहसुन और प्याज का कच्चापन निकल सके। और चमचे की सहायता से चलाते रहेंगे। अब दोस्तों हमारा लहसुन और प्याज का पेस्ट अच्छी तरीके से पक चुका है, इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें अपना टमाटर का पेस्ट डालेंगे और इसे भी चमचे की सहायता से चलाते हुए अच्छी तरीके से लहसुन प्याज के पेस्ट के साथ मिलाएंगे। अब दोस्तों हम इसमें अपने सभी नमक मिर्च मसाले मिला देंगे। इससे हमारा लहसुन प्याज और टमाटर का पेस्ट बहुत जल्दी अच्छी तरीके से पक जाएगा और इनका कच्चापन भी निकल जाएगा। और चमचे से ऐसे ही चलाते रहेंगे दोस्तों।
अब आप देख सकते हैं हमारा लहसुन, प्याज और टमाटर का पेस्ट अच्छी तरीके से पक चुका है और इसने तेल भी छोड़ दिया है और इस पर रंग भी बहुत अच्छा आ चुका है और इसमें से महक भी बहुत ही अच्छी आ रही है। हमारा लहसुन, प्याज और टमाटर का पेस्ट एकदम अच्छी तरीके से पक चुका है। अब दोस्तों हमारा लहसुन, प्याज और टमाटर का पेस्ट एकदम परफेक्ट पक चुका है। अब हम इसमें दो गिलास पानी डालेंगे अपनी तरी बनाने के लिए। आप पानी ज़्यादा या कम भी डाल सकते हैं और इसमें एक उबाल आने देंगे। अब हमारा उबाल आ चुका है। अब हम इसमें अपना कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और चमचे की सहायता से अपनी तरी के साथ अच्छी तरीके से मिलाएंगे। अब हम अपने सभी आलू पालक के कोफ्ते भी अपनी तरी में डाल देंगे और चमचे की सहायता से चलाते हुए अच्छी तरीके से अपनी तरी के साथ मिलाएंगे और एक उबाल आने देंगे। अब दोस्तों हमारा उबाल आ चुका है और हमारी आलू पालक कोफ्ते की करी बिल्कुल बनकर अच्छी तरीके से तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं और इस पे रंग भी बहुत ही अच्छा आया है और देखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है और इसमें से महक भी बहुत ही अच्छी आ रही है। अगर दोस्तों आपको हमारी आलू palak kofta curry की recipe पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करना। धन्यवाद दोस्तों।